हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ लेके आया और बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आप लोगों को जानना जरूरी है। दोस्तों ये वीडियो ATKT और backlog के Exam Cancel को लेके है, मतलब उनके Exam Cancel होने वाले हैं। अगर ATKT और backlog के स्टूडेंट के Exam Cancel होते हैं तो डेफिनेटली final year के स्टूडेंट के तो Exam Cancel ही होंगे, ठीक है दोस्तों। तो अच्छा, और ये जो न्यूज़ बताने वाला हूँ दोस्तों ये आप लोगों को, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये एपीबी माझा पे न्यूज़ में आया हुआ था, कल आठ बजे ही इसके बारे में बताया गया था। दोस्तों मीटिंग में क्या डिसीजन लिया गया है क्या नहीं है, ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आप लोगों को बताना जरूरी है कि आज उदय सावंत सर चार बजे लाइव आने वाले हैं, उनका लाइव मैं आपको मेरे चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों आपको बताता हूं कि ATKT और backlog के स्टूडेंट का क्या होने वाला है, इनको किस बेस पे प्रमोट करने वाले हैं, पास करने वाले हैं, वो जानना बहुत जरूरी है। तो चलिए वीडियो चालू करने के पहले रिक्वेस्ट है कि दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इतने प्यारे क्वालिटी वाले वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को चालू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको ऊपर दिख रहा है कि मैंने ATKT backlog student लिखा हुआ है, मतलब मैं ATKT backlog के स्टूडेंट के बारे में बता रहा हूं। इधर मैंने लिखा है कॉलेज स्टूडेंट। तो दोस्तों मैं कॉलेज स्टूडेंट के बाद जो भी स्टूडेंट आइडियल के हैं उनके बारे में भी बताने वाला हूं। मतलब मैं इस वीडियो में कॉलेज स्टूडेंट और आइडियल स्टूडेंट दोनों के लिए अलग-अलग पीपीटी बनाया है और दोनों को इसी वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो पहले हम कॉलेज स्टूडेंट की बात कर लेते हैं कि कॉलेज स्टूडेंट के पास छह सब्जेक्ट है, मतलब एक अज्यूम कर रहा हूं कि आपके पास छह सब्जेक्ट है, आपको एवरेज निकालने के बाद, हर मार्क्स निकालने के बाद कि फर्स्ट सब्जेक्ट में आपको आ गया सिक्सटी परसेंट, सेकेंड सब्जेक्ट में सिक्सटी, थर्ड सब्जेक्ट में नॉर्मल एक अमाउंट मतलब लिया हुआ है मार्क्स आप लोगों के लिए, ठीक है, सिक्सटी कॉमन ले लिया है। फिफ्थ सब्जेक्ट में भी सिक्सटी आया। सिक्स सब्जेक्ट में आपको केटी है, समझो एक सब्जेक्ट में केटी या दो सब्जेक्ट में केटी है, जितनी भी केटी, मैंने इधर एग्जांपल के लिए एक सब्जेक्ट लिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। आपको कितने सब्जेक्ट में केटी है वो कमेंट करके बताना, हो सका तो उसके रिलेटेड मैं नेक्स्ट वीडियो जरूर आप लोगों के लिए बना दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इधर एक केटी मैंने आपको दिखाया है। अब ज-, अगर केटी है या उसी सब्जेक्ट में आपको backlog है, ठीक है, दोनों बोल सकता है, ATKT लगी है या तो backlog लगा है, तो क्या करने वाले हैं? तो दोस्तों जिनको केटी है जिस सब्जेक्ट में, उनके लिए इंटरनल एग्जाम लिया जाएगा फिफ्टी परसेंट का, ठीक है, मतलब फिफ्टी मार्क्स का इंटरनल एग्जाम लिया जाएगा, फिफ्टी परसेंट एवरेज मार्क निकाल के दिया जाएगा। मतलब कि अगर समझो आपने इंटरनल एग्जाम दिया, उसमें भी हम अज्यूम करते हैं कि आपको सिक्सटी परसेंट आ गया, तो जो सब्जेक्ट में आपको केटी है या backlog है उससे सिक्सटी परसेंट मान लिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, जो अदर आपके सब्जेक्ट है, जो पास सब्जेक्ट है, आपके इधर अलग-अलग भी हो सकता है परसेंटेज। मैंने आपको एक एकदम समझाने के लिए सिंपल तरीके के लिए कॉमन ले लिया कि अपने को डिवाइड करने में आसानी हो। तो अगर दोस्तों मैं पांच सब्जेक्ट, ये एक सब्जेक्ट को छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि इसमें केटी लगी हुई है आपको, तो पहले मैं ये जो पांच सब्जेक्ट है इसके टोटल करके इनका एवरेज निकाल दूंगा कि आपको कितने परसेंटेज आ रहे हैं। तो मैं इसका टोटल करके, टोटल दोस्तों कितना होता है, 300 होता है, डिवाइड करूंगा 5 से। सर 5 से क्यों डिवाइड, क्योंकि आपके पांच सब्जेक्ट के मार्क्स आपने ऐड करके 300 लिए, तो डिवाइड बाय 5, डिवाइड करके परसेंटेज अपना आता है 60 परसेंटेज। तो दोस्तों ये आपका एवरेज मार्क्स होगा, लेकिन जो सब्जेक्ट में केटी लगा हुआ था अभी तक वो मार्क्स इसमें ऐड नहीं किया गया है, तो हमने इधर जो परसेंटेज निकालेंगे एवरेज आपका आएगा, ठीक है, वो एवरेज को हम इधर ऐड कर देंगे और फिर जो निकलेगा वो आपका ओरिजिनल मार्क्स निकलेगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि ATKT और बैकलॉग वाले स्टूडेंट को प्रमोट किस बेस पे करने वाले जो कॉलेज स्टूडेंट है, ठीक है दोस्तों। अच्छा, अब कॉलेज स्टूडेंट के पास सेमेस्टर पैटर्न होता है तो उनको इस तरीके से करने वाले हैं। अगर यही स्टूडेंट यूनिवर्सिटी का हुआ तो उनको किस तरीके से करने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों देखते हैं। देखिए इधर मैंने लिखा है ATKT and backlog ideal student, ठीक है, मतलब mumbai university के कुछ स्टूडेंट है जो उधर से एग्जाम दे रहे हैं आइडियल के तरफ से। तो दोस्तों उनके पास भी छह सब्जेक्ट होता है, ठीक है। समझो कि फर्स्ट सब्जेक्ट में उनको 70 आ गया, सेकंड सब्जेक्ट में 70 आ गया, एक कॉमन ही ले लिया है मैंने इसमें भी, थर्ड में, फोर में, फिफ्थ में, ठीक है, 70 70 मार्क्स आ गए। सिक्स सेम में, मतलब six, sorry not six sem, six subject में आपको केटी लगी हुई है या बैकलॉग है। आइडियल स्टूडेंट के बारे में बात कर रहा हूं, तो दोस्तों ध्यान से देखिए। तो अब आप लोगों के लिए क्या किया जाएगा, तो दोस्तों आप लोगों के लिए जिस सब्जेक्ट में आपको केटी है उसके पहले मार्क्स निकालने के पहले, देखो कॉलेज सेक्शन में पहले मार्क्स निकाला था जो केटी सब्जेक्ट में था इंटरनल मार्क्स लेके, लेकिन आइडियल ऐसा नहीं करेगा। आइडियल जो आपके फाइव सब्जेक्ट है दोस्तों, ये जो फाइव सब्जेक्ट है 70 70 आए, इसके टोटल निकाल के इसका एवरेज निकालेगा। तो ये 70 70 पांच सब्जेक्ट का ऐड करेंगे तो 350 होता है, डिवाइड करूंगा 5। सर 5 क्यों, क्योंकि आपके 5 सब्जेक्ट के हम मार्क्स ऐड कर रहे हैं, तो कितना परसेंट आ गया दोस्तों, 70%। तो ये जो 70% आया हुआ है आइडियल स्टूडेंट का, सिक्स सेम में भी आपको 70% ही देंगे, ठीक है। सर क्यों 70%? क्योंकि आइडियल स्टूडेंट में सेमेस्टर पैटर्न नहीं होता है, तो इनका जो एवरेज आया होगा सब सब्जेक्ट का मिला के, जिस सब्जेक्ट में वो फेल होंगे उतना ही परसेंटेज उस सब्जेक्ट में अज्यूम कर लिया जाएगा और ऐड करके आपको मार्क्स दे दिया जाएगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहा होगा, अच्छा लगा होगा। तो यार वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं कि आज उदय सावंत सर 4 बजे आने वाले हैं लाइव। जो मैंने आप लोगों के लिए बताया है बैकलॉग ATKT वालों के लिए, ये खुद उदय सावंत बोल दे तो बहुत अच्छा न्यूज़ होगा, बहुत गुड न्यूज़ होगा आप लोगों के लिए। Thank you so much दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो फिर से मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलिए।